स्वागत है आप सबका एक बार फिर से एक नए टेक वीडियो में। और फाइव जी के बारे में हमने पहले ही एक्सप्लेन कर दिया है कि फाइव जी क्या है, किस फोन में आने वाला है। अब एक पहलू ये है जो आपको बताने वाला हूं। ट्विटर पे पिछले कुछ दिनों से कुछ लोगों के स्क्रीनशॉट वायरल हो रहे हैं जिसमें वो कह रहे हैं कि उन्होंने सिर्फ फाइव जी की स्पीड टेस्ट की थी और उनका डेटा कुछ मिनटों में साफ हो गया। यानी डेढ़ से दो जी बी डेटा क्या सिर्फ स्पीड टेस्ट में ख़त्म हो सकता है? हो सकता है कि अगर आपने ये ट्वीट देखे भी होंगे तो इस पर शायद यकीन कर रहे होंगे, बट ऐसा नहीं है। फाइव जी आने के बाद ये सही है कि डेटा कंज्यूम ज़्यादा होगा, बट उसकी वजह कुछ और होगी। फॉर एग्जाम्पल, आपके स्मार्टफोन के बैकग्राउंड में कई सारे डेटा हंग्री ऐप्स ऑलरेडी चलते रहते हैं। फोर जी की स्पीड कम है, फाइव जी की स्पीड ज़्यादा है। हालांकि भारत में अभी भी एक जी बी पी एस की स्पीड नहीं मिल पाई है ज़्यादातर लोगों को, चार पाँच सौ तीन सौ एम बी पी एस की स्पीड मिल रही है। तीन सौ एम बी पी एस की स्पीड भी अगर आपको मिलेगी तो जो डेटा हंग्री ऐप्स बैकग्राउंड में चल रहे हैं वो पहले से ज़्यादा डेटा कंज्यूम करेंगे। और यही वजह है कि आपकी आपका जो डेटा है, जो अलॉटेड डेटा है, फॉर एग्जांपल एक दिन में आप दो जी बी डेटा यूज़ करते हैं तो ज़्यादा तेज़ी से ख़त्म होगा। लेकिन एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ऐसा ना समझें कि फाइव जी फोर जी के मुकाबले ज़्यादा डेटा कंज्यूम करता है, ऐसा नहीं है। अगर आप कोई फाइल डाउनलोड कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल दो सौ दो सौ एम बी की फाइल है, तो वो उतना ही डेटा कंज्यूम करेगी जितना फोर जी में किया करते थे। तो फाइव जी डेटा ज़्यादा कंज्यूम नहीं करेगा। एक चीज़ ये है। दूसरी चीज़ ये है कि फाइव जी के आ जाने से आपके फ़ोन में बैटरी थोड़ा ज़्यादा ख़त्म होगी, यानी तेज़ी से ड्रेन होगी। उसकी वजह यह है कि फाइव जी कॉलिंग की सर्विस शायद ही कोई टेलीकॉम ऑपरेटर अभी शुरू करे। इस वजह से फोर जी और फाइव जी के बीच स्विच होता रहेगा नेटवर्क, जिस वजह से आपकी कॉलिंग जो होगी उस वजह से बैटरी भी ड्रेन होगी। तो बैटरी का भी एक मामला है। एक चीज़ और है कि थोड़ा सा ज़्यादा आपको पैसे देने होंगे, प्लान तो थोड़ा महंगे होंगे ही। उसके अलावा फॉर एग्जांपल आप हर दिन अभी एक जी बी डेटा यूज़ कर रहे हैं तो आप ना चाह करके भी डेढ़ से दो जी बी डेटा यूज़ करेंगे, क्योंकि एक रिपोर्ट है ओपन सिग्नल की रिपोर्ट के मुताबिक जो फोर जी के मुकाबले जो लोग फाइव जी यूज़ करते हैं तो वो उन देशों से डेटा कलेक्ट किया गया है जहां फाइव जी पहले से ही है, तो वो दो से तीन गुना ज़्यादा डेटा कंज्यूम करते हैं। तो इसीलिए आप ये भी तैयार हो जाएं कि आपका ज़्यादा डेटा कंज्यूम होगा। हालांकि आपके पास कई तरीके भी होंगे जिससे आप फाइव जी आने के बाद अपना डेटा बचा सकते हैं, तो उसके बारे में एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जहां से से देख करके आप ये समझ सकते हैं कि फाइव जी आने के बाद अपना डेटा कैसे बचाएं और जितना पैसा फोर जी के लिए देते थे उतना ही पैसा फाइव जी के लिए कैसे दें। तो अगले वीडियो के लिए इंतज़ार कीजिए और तब तक के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.